नमस्कार इबनिंग नुज में आपका स्वागत है आए दीन भर के मुख्य खवर पर नजर डालते हैं ज़ार्खन की डीजी एमबी राव सिवानिवरीत 1985 बाच के ज़ार्खन केडर के IPS अधिकारी वा ज़ार्खन के पूर परभारी डीजी पी एमबी राव गुरु आरको सेवानिवरीत हो गाएं रांची के ज़ाइप ग्राउंड में होमकाट डीजी एमबी राव की बिदाई समारो कायोजन किया गया बता दे यहां विभाग की ओर से बिदाई दी गई बिदाई समारो जयप ओन डुरंडा में आविजीत किया गया बिदाई समारो में डीजीपी नीरा सिना साहित पूलिस के अने अधिकारी सामिल हुए ज़ार्खन सी एम किसान क्रेडिट कार्ट को लेकर हुए नराज की उपलबता सुनेशित करने का निर्देश दिया इसके साथ ही क्रिसी की छिती को और बेहतर करने को कहा उन्होंने धनवाद के उपायुक्त को बंद हो चुके माइन्स में जमा पानी का उप्योग सिचाई के लिए करने को कहा बता दे किसान क्रेडिट कार्ट जारी करने की धीमी गती पर मुख्य मंत्री ने नराजगी जताई उन्होंने कहा कि हर किसान के हाथ में किसान क्रेडिट कार्ट होना चाहिए या किसानों के लिए बहत जरूरी है जारखंड के पलामू चत्रा गढ़वा लाते हार आधी जिले में गुरु आर को अच्छी बारिस होने की उमीद है बता दे इस दोरान हवा की गती 50 किलोमेटर पर्टी घंटा तक हो सकती है राइधानी राची देवगर अदुम का समयत कई जिलो में में गर्जन के साथ बारिस हो सकती है इस दोरान बजरपात की भी असंका है मौसम विभाक की माने तो एक दो अक्टूबर से बारिस से थोड़ी रहात मिल सकती है जहारखं पंचायज चुनाव के लिए चुनाव चीन की सुची तयार राजहें निवाचन आयोग ने 33 तर्याद 55 चुनाव के लिए चुनाव चिन किस्वाँ की सुची त्यार के लिए अयोग ने इसका गयट परकासित कराया है बता देजिला परिशत पंचायज समीती सदस मुखिया ग्राम पंचायज सदस के छेत्रिय निवाचन छेत्र के लिए 24-24 चुनाव चिन चिनहित किये गए हैं इन चिनहों में मोतियों का हार और CCTV कामरा तक सामिल है ज्यार relative संख्यक छात्रिवीर्ति घुटाला की जाच शुरू conductivity परोनडलवार जाच शुरू की है cb मुख्याले के निर्देश पर पर्लवार अलग अलग टीम बनाई गई है सरकार के निर्देश पर पूरु में जांच के लिए cb में पी दरश की गई थी इसके बाद DSP को जाच की दमेदारी सोपी गई लेकिन बाद में विभीन जीलो में जाच के दोरान गड़वड़ी का मामला सामने आया इसे लेकर केस भी धर्ज किया गया बतादे मामला राज्य के विभीन जीलो से जुड़ा होने से अलग-अलग टीम गठित की गई है पुर्व में जाच के दोरान बिभीन जीलो से एसे बी के अधिकारियों ने रिपोर्ट भी मांगी थी देवघर में भारी बारिस के साथ खराब मौसन को लेकर उपायूक्त ने जारी किये अलट जारखन के देवघर जिले के उपायुक्त सहजिला दंडा अधिकारी मन्जुनात भजंत्री द्वारा जनकारी दी गई है कि लागातार हो रही बारिस के अलावा मौसम विग्यान विभाग से प्राप जनकारी के अनुसार कुछ दिन और जिले में अत्यधिक बारिस होने की अ संका व्यक्त की गई है ऐसे में उपायुक्त ने सभी प्रखंडों के प्रखंड विकास पता अधिकारी अंचल अधिकारी के साथ संबंधित विभाग के पता अधिकारियों को अलट रहने का निदेस दिया है उन्होंने आम लोगों से भी अपील किया है कि ज़रूरी हो पत्र लिखा गया है पत्र में कहा गया है कि फिजकल कोट के दरान कोरोना गाइडलान सक्ति से पारन किया जाए बता दे कि कोरोना वारत संक्रमन के करान हाई कोट सहीत सभी जीला अधालतों में फिजकल सुनवाई पर अगले आदेस तक के लिए रोक लगा दी गई थी इस जमसेदपूर में खुलेगा पुर्वी भारत का पहला जन जातिये विश्व विद्यालय जारखन सरकार जन जातिये विश्व विद्यालय अस्थापित करने की दिशा में तेजी से कदम बढ़ा रही है या पुर्वी भारत का पहला जन जातिये विश्व विद्यालय होगा बतादे जमसेदपूर के गालू डी और घाट सीला के बीच इस पित्व विद्याला के निर्मान की योजना है इसके लिए प्रारमविक तोर पर 20 एकर जमीन भी चीनित की जा चुकी है बिच्व विद्याला के निर्मान का उदेश से जन जाती है भासा और आदिवासी समुदाई की संब्रीद संस्कृतिक प्रमपरा को सहेजने उन पर सोध करने तथा आदिवासी समाज के मेधावी विद्यार्थियों को प्रुचाहित करना है वाहनों से जूर्माना वसुल्ले में पिछल रहा जारखंड देश के विभिन राजयों की तुल्ला में जारखंड में वाहनों से हो रही वसुली कहीं कम है बतादे पिछले पांच वर्सों से रायस्व वसुलने में खर्च रासी कुल रायस्व के लिहाज से राष्टी आउसत से कहीं पीछे है वर्ष्ट 2014-15 में जारखंड में 56.2 कुलो रूपय के करीब वार्षिक रासी ब्याय करने के बाद 660 कुलो रूपय के वसुली होती है वहीं यह अवसत 0.94 के करीब है जबकि राष्टी यह अवसत 6.25 है सरकार के सामने यह समस्या कर्मियों और अधिकारियों की कमी के कारण सामने आ रही है परिवहन विभाग ने इसी अधार पर अधिकारियों की संख्या बढ़ाने का प्रस्ताव दिया है कैबिनेट की बैठक में MBI के नए पदों के लिए स्विक्रिति परदान की गई है अमोनिया गैस पलांट को सील करने का आदेश जारखन विधान सभा की परयावरन एवं परदूसन ने अंत्रन समीती द्वारा बुद्ध्वार को अमोनिया गैस फैक्तरी कमडे तथा जीरी आनंद नगर इस्थित कचरा डंपिंग याड की जाच की गई सबसे पहले विधान सभा समीती कमडे के अमोनिया गैस फैक्तरी पहुँची वहां रिफिलिंग का काम जारी था बता दे समीती ने रिफिलिंग का काम बंद करा कर सील करने का आदेश दिया समिती ने कहा कि जब तक फुरी रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक इस कमपनी में रिफिलिंग का काम नहीं होगा जेल भेजे जाएंगे भाड़े के जमानतदार राइधन में पूलिस और भाड़े के जमानतदारों पर सिकंजा कसने जा रही है बतादे सहर की सभी थानेदार पूलिस के आला अपसरों के निर्देश पर ऐसे जमानतदारों की सूची तयार कर रहे है ये भाड़े के जमानतदार किसी भी छोटे बड़े अपराधी की जमानत लेने को तयार रहते हैं जमानत लेकर बाहर घोम कर अपराद करने वाले बदमासों को भी चीनीत करने काम सुरू किया गया है। देखा जा रहा है कि किन लोगों ने बदमासों की जमानत ली है। राईधानी में कई ऐसे जमानादा चीनित किये गए हैं जो अपराधियों से पैसा लेकर उनकी जमानत कराते हैं नगर निगम बोट की बैठक शुरू राईधानी नगर निगम बोट की बैठक शुरू हो गई है बता दे सुबा 11 बज़े निगम सभागार में बैठक बुलाई गई थी जो देड़ घंटे बाद शुरू हुई बैठक में मेयर आसा लकडा नगर आयुक्त मुकेस कुमार डिप्टी मेयर संजीव बिजयवर गिये सहायक नगर आयुक्त च्योति कुमार सिंग सितल कुमारी वा अने अधिकारी मवजूद हैं बैठक अभी चल रही है बता दे आज भी अधिकारी कलाविला लागा कर बैठक में सामिल हुए हैं वहीं मीडिया कर्मियों को बैठक में सामिल होने के अनुमती नहीं दी गई गतला भाई की मेयर ने मीडिया कर्मियों को बैठक में सामिल किये जाने को लेकर पत्र लिखा था सरना कोट के लिए आदिवासी संगठनों ने दिया धर्ना अधिवासीयों को अलग धर्म कोट देने और सरना कोट की मांग को लेकर गुरुबार को राज भोवन के पास आधिवासी संगतनों ने धारना दिया इसमें केंद्रीय सरना समित्य अखिल भारतिय आदिवासी विकास परिशद और आदिवासी सेगेल अभियान के करकरता सामिल हुए बतादे समित्य के अध्यक फोलचन तिर्की ने कहा कि जार्खन विधान सभासे धर्म कोड का परस्ताव पास करा कर केंद्र को भेजा गया परन्तु सरकार ने अनुसंसा भेजने से पूर्व कई तक्निक की गलती की है इस वज़ा से सरना कोड का मामला लटका हुए है इसके अलावा मुख्य मंत्री हमान सुनें दिली में ग्रिय मंत्री अमित सास से भी मिले परन्तु सरना कोड पर कोई चर्चा नहीं की लोहर दग्गा में पी-म आवास है अधूरा तो दर्वाजे पर बज़ेगा बेंड बाजा जी है आपका पी-म आवास अधूरा तो नहीं है आपने भी योजना का पैसा उठा कर आवास अपूर्ण तो नहीं छोड़ दिया है ऐसा है तो समधान हो जाए बता दे आपके घर के दर्वाजे पर कभी भी बेंड वाले बाजा बाजाने पहुँच सकते हैं ऐसा ही हो रहा है लोहरदागा नगर परिशद में बता दे नगर परिशद की टीम ऐसे चीन हीत लावको के घर पहुच कर बैंड बजबा रही है नगर परिशद की इस अनुठी पहल का अब असर भी दिख रहा है बता दे निर्वान कारे में तेजी आ गई है एक माह के अंदर ही तीन सो तीन पीम आवास बन भी गए हैं सीम हिमन्त आज आट घंटे विभागों की करेंगे समिक्षा मुख्य मंत्री हिमन्त सुरेन गुरुवार को जनहित से जुड़ी योजनावों को लेकर मेराथन समिक्षा बैठा करेंगे लगभग पूरे दिन चलने वाली सोला भी भागों की समिक्षा बैठा के दोरान सम्मंधित भी भाग के मंत्री सचीव के साथ साथ सभी जीलों के उपायूक वा एसपी भी मवजूद रहेंगे बता दे मुख्य मंत्री के अस्तर से की जाने वाली बैठाक में बीसेस कर ऐसे भी भागों को चुना गया है जिसका सीधा सरोकार आम जनता से है बैठा के सुरुवात क्रीसी पसुपालन यों साकारता भी भाग और समापन साम 6 बजे ग्रीह कारा यों आपता परबंदन की बैठाक से होगी धन्यवाद